पर NDPS ACT 1985 क्या है और कैसे काम करता है। लेकिन इसको भी डिटेल से जानने से पहले हमें न्यूज़ पता होनी चाहिए कि आखिरकार ये चर्चाओं में क्यों है। तो दोस्तों, एक बहुत बड़े डेवलपमेंट की वजह से क्या हुआ, हमारे सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में NDPS ACT के तहत एक नया चीज़ सुनाया। एक केस गया होगा NDPS ACT का सुप्रीम कोर्ट के पास में। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर, मतलब जो भी केस का ऑर्डर था उसको यहाँ पर चेंज कर दिया और एक बेल यहाँ पे प्रोवाइड करवा दी किसी अपराधी को या एक्यूज्ड को जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगा है इस एक्ट के अंदर में। तो क्या इस एक्ट के तहत किसी को बेल मिल सकती है? हाँ, बेल मिल सकती है, वो भी आगे हम डिस्कस करेंगे। तो कुछ ये जो चीज़ें हैं वो लगातार चर्चाओं में रही हैं, बट ये जो न्यूज़ आपको ही पता है हमारे एग्जाम में ये हेल्प बिल्कुल भी नहीं करेगी। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा, तो यहाँ पे बिना टाइम वेस्ट करे आपको सीधा डेटा मैं बताता हूँ। NDPS ACT 1985, 1985 का जो ये कानून है इसकी फुल फॉर्म क्या है? Narcotic drugs and psychotropic substances act. ये बेसिकली जो लोग ड्रग्स लेते हैं, है ना, ड्रग्स का कंजम्पशन करते हैं, उसी के खिलाफ में दोस्तों ये पर्टिकुलर एक्ट काम करता है। तो NDPS ACT का मेन काम यही है कि किसी भी पर्टिकुलर व्यक्ति को ड्रग्स की एक्टिविटी में या ड्रग्स का production, cultivation, sale, purchase, transport करना, स्टोर करना, हर चीज़ को करने से रोकता है। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति इस मामले में फिर भी पाया जाता है तो उसके खिलाफ में एक्शंस लिए जाते हैं। बाकी NDPS ACT का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, मैं आपको बता ही चुका हूं कि भाई जो भी व्यक्ति इन ड्रग्स की चपेट में है उससे उसको निकालना, उसको बचाना। ठीक है, बाकी जो हमारे इंटरनेशनल लेवल पर कई सारे एग्रीमेंट्स हैं ड्रग्स को कंजम्पशन को रोकने की बात करते हैं, है ना, तो उनके सारे प्रोविजंस को लागू करने का काम भी हमारा NDPS ACT करता है। उसके अलावा अब बात यह है कि नारकोटिक ड्रग्स और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस होते क्या हैं। अब दोस्तों नारकोटिक ड्रग में जैसे आपका कोका लीफ हो गया, कैनबीस हो गया, हेम्प हो गया, ठीक है, इस प्रकार से कई सारे ओपियम, पॉपी, ये सब क्या है, जैसे भांग, धतूरा, इन सब की बात यहाँ पर की जा रही है। तो ये क्या है, ये सब यहाँ पर नशीले पदार्थ हैं। उन नशीले पदार्थ के कंजम्पशन को रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए इस NDPS ACT का हम यूज़ करते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया। बाकी अप्लीकेबिलिटी की बात करेंगे तो NDPS ACT क्या करता है, एक व्यक्ति को इन सब नशीले पदार्थ को manufacture, production, cultivation, procession, sale, purchase, transport, store, consumption, इन सब चीज़ों को करने से रोकता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई दोस्तों। अब बात यह है कि अगर कोई व्यक्ति फिर भी मान लो उसका प्रोडक्शन कर रहा है या कल्टीवेट कर रहा है, कहीं पर उगा रहा है भांग वगैरह को, तो इस NDPS ACT के तहत क्या पनिशमेंट उसको मिलती है? ठीक है, तो जब पनिशमेंट की, सॉरी, अफीम वगैरह, अफीम वगैरह की बात कर रहे हैं हम लोग, अफीम भी यहाँ पर सबसे खतरनाक है जिसका प्रोडक्शन किया जाता है, तो उसको पनिशमेंट क्या मिलेगी? तो दोस्तों पनिशमेंट डिपेंड करती है कि भाई उसका ऑफेंस कितना है, अपराध कितना है, अपराध छोटा है या बड़ा है।
भाई ड्रग्स के केस में भी अपराध देखने को मिलेगा, भाई छोटा है या बड़ा है, बड़ा अपराध क्या है यहाँ पर उसने तो ऑब्वियस सी बात है सज़ा ज़्यादा होगी, छोटा अपराध क्या है तो सज़ा कम होगी। मान लो कोई कमर्शियल क्वांटिटी में यहाँ पर वो इन्वॉल्व है, बहुत ज़्यादा मात्रा में उसने ड्रग्स की बिक्री की है, लोगों को यहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्रग्स बेचा है, तो उसको यहाँ पर फिर 10 साल की पेनल्टी लग सकती है उसके ऊपर में, मिनिमम कम से कम, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर अगर इसको और बढ़ाना हो तो कम से कम इसको बढ़ा के 20 साल तक कर सकते हैं। और मान लो फिर भी कोई एक ऐसा व्यक्ति जो बार बार अपराध कर रिपीटेड ऑफेंस के अंदर में आ रहा है, तो उसको भी यहाँ पर दोस्तों कहीं ना कहीं ऐसे केस में दर्ज किया जा सकता है और उसको भी यहाँ पर पेनल्टी लगाई जा सकती है और कुछ केसेस में उसको मृत्यु दंड भी दिया जा सकता है। इतना खतरनाक ये NDPS ACT हमको देखने को मिलता है। समझ गए इस बात को? आगे आते हैं। अब जितने भी ये प्रोविजंस है, खतरनाक प्रोविजंस, सख्त प्रोविजंस, इसके अलावा जो ये एक्ट है और क्या प्रोसीजर को फॉलो करता है। भाई जो भी व्यक्ति ऐसे केसेस में पाया जाता है उनकी तहकीकात करना, सर्च करना, उनके प्रीमाइसेस को सर्च करना, वो पावर्स भी यहाँ पर मिल जाती है। अब होता यहाँ पर यह है कि दोस्तों जो सर्च वगैरह है, किसी को सर्च करना है, उसकी तलाशी लेनी है, उसके आसपास की तलाशी लेनी है, उसके घर की तलाशी लेनी है, वो यहाँ पर किए जा सकते हैं। समझ गए? तो जो सर्चेस हैं वो कुछ सर्कमस्टांसेस के अंदर किए जाएंगे, बिना वारंट के भी किए जा सकते हैं। प्लस यहाँ पर एक बार जो गैजेटेड ऑफिसर होता है उसके ऑथराइजेशन के हिसाब से भी यहाँ पर ये जो सर्चिंग वगैरह है वो की जा सकती है। अब अरेस्ट की बात करेंगे तो मान लो एक पर्सन जिसको अरेस्ट किया गया इस NDPS ACT के अंदर में, तो उसके पास में एक राइट है, एक हक है। हक क्या है उसके पास में कि वो पूछ सकता है, भाई उसको भी जानकारी होनी चाहिए कि आपने NDPS ACT के तहत मुझे किस केस में यहाँ पर अरेस्ट किया है, ठीक है। तो ऑफिसर को कहीं ना कहीं जो व्यक्ति अरेस्ट किया है उस अरेस्ट वाले व्यक्ति को सारा डेटा देना होगा, यहाँ पर बताना होगा कि आपको किस बेसिस पर अरेस्ट अरेस्ट किया जा रहा है। समझ गए? अगर मान लो किसी को अरेस्ट किया है, वो भी एक वारंट के बेसिस पर कि यहाँ पे एक वारंट आया था उसके बेसिस पर, किसी मजिस्ट्रेट ने वारंट दिया था उसके बेसिस पर, तो वो जो व्यक्ति है उसको तुरंत यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मजिस्ट्रेट के पास में ले जाना होगा। फिर वो जो ऑफिसर है जिसने एक पर्सन को अरेस्ट किया है उसको पूरा रिपोर्ट तैयार करना होगा, अपने सुपीरियर के पास में 48 घंटे के अंदर अंदर वो रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर उस व्यक्ति के ऊपर आगे की कार्रवाई चलेगी, ठीक है। तो NDPS ACT में क्या क्या चीज़ें हैं दोस्तों वो आपको समझ में आ गया।